Welcome to Success Vista classes. आज की वीडियो में हम वर्ल्ड की जितनी कैपिटल सिटी और महत्वपूर्ण सिटी हैं, सारी की सारी किस नदी के किनारे स्थित हैं, हम लेकर आए हैं इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो श्रृंखला आपको अच्छी लग रही है तो Success Vista Classes को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लंदन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो हम आपको बता दें, सबसे पहले लंदन जो है, लंदन ब्रिटेन की राजधानी है और लंदन जो है टेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है। ऑप्शन ए करेक्ट है। ब्रिटेन जो है यूरोप का कंट्री है। अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न, बर्लिन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सबसे पहले दोस्तों बताते हैं, बर्लिन जो है जर्मनी की राजधानी है और जर्मनी यूरोप का देश है। अब आइए देखते हैं बर्लिन किस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो बर्लिन जो है स्प्री नदी के किनारे बसा हुआ है बर्लिन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, वियना किस नदी के किनारे बसा हुआ है? वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है और वियना शहर जो है डैन्यूब नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, लिस्बन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों आपको बता दें, लिस्बन जो है ये पुर्तगाल की राजधानी है, पुर्तगाल जो यूरोप का देश है। अब बताते हैं लिस्बन जो है, लिस्बन लीफे नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, संघाई किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों बता दें, संघाई जो है, संघाई चीन का बहुत महत्वपूर्ण देश है और ये यांगसी नदी के किनारे बसा हुआ है संघाई। अगला प्रश्न है, न्यूयॉर्क किस नदी के किनारे बसा हुआ है? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का शहर है और न्यूयॉर्क जो है आपको बता दें हडसन नदी के किनारे बसा हुआ है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। अगला प्रश्न है, वाशिंगटन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो बता दें जो दोस्तों वाशिंगटन डीसी जो है, Washington DC United State of America की राजधानी है और वाशिंगटन डीसी जो है पोटामैक रिवर के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, रोम किस नदी के किनारे बसा हुआ है? रोम जो इटली की राजधानी है और ये टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, पेरिस, पेरिस किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों सबसे पहले पेरिस बताते हैं, ये फ्रांस की राजधानी है और पेरिस जो है सीन नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लाहौर, लाहौर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये पाकिस्तान का शहर है। लाहौर जो है रावी नदी के तट पर बसा हुआ है। अगला प्रश्न है बुडापेस्ट, बुडापेस्ट जो हंगरी की कैपिटल है बुडापेस्ट, और बुडापेस्ट डैन्यूब नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है मैड्रिड, मैड्रिड किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो दोस्तों मैड्रिड आप इसको याद रख सकते हैं, मैड्रिड जो है मैनेंजियर, मैनेंजियर रिवर से, मैनेंजियर रिवर के किनारे बसा हुआ है मैड्रिड। मैड्रिड में आप देखेंगे मैं से शुरू हो रहा है और इस रिवर का नाम भी मैं से शुरू हो रहा है। मैनेंजियर से, मैनेंजियर रिवर के किनारे बसा हुआ है ये मैड्रिड शहर।
अगला प्रश्न है, बगदाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? इराक का बहुत महत्वपूर्ण शहर है दोस्तों। इराक की राजधानी है बगदाद और बगदाद जो है टिग्रिस नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है, काहिरा मिस्र की राजधानी है काहिरा, और काहिरा जो है नील नदी, क्योंकि मिस्र को नील नदी का वरदान भी कहा जाता है, इसलिए आप याद रख सकते हैं काहिरा शहर जो है नील नदी के किनारे बसा हुआ है और ये विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी। अगला प्रश्न है, पर्थ ऑस्ट्रेलिया का शहर है ये। पर्थ किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो स्वान नदी के किनारे बसा हुआ है पर्थ। अगला प्रश्न है, जापान की राजधानी टोक्यो किस नदी के किनारे बसी हुई है? तो जापान की राजधानी टोक्यो जो है अराकाओ नदी के किनारे बसी हुई है। अब आइए देखते हैं ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का बहुत महत्वपूर्ण शहर है सिडनी। सिडनी किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो डार्लिंग नदी के किनारे बसा हुआ है सिडनी शहर। कराची किस नदी के किनारे बसा हुआ है? पाकिस्तान का शहर है ये, और कराची सिंधु नदी के तट पर स्थित है। अब आइए दोस्तों एक ओवरव्यू ले लेते हैं। ओवरव्यू एशिया महाद्वीप की महत्वपूर्ण नदियों के बारे में। आमूर नदी एशिया महाद्वीप में, हुआंगो नदी जो चीन में प्रवाहित होती है, ब्रह्मपुत्र नदी ये चीन से होते हुए भारत में प्रवाहित होती है, गंगा नदी भारत में प्रवाहित होती है, यमुना नदी भी भारत में मिलती है, और आप देखेंगे कावेरी, नर्मदा, सिंधु, ये सारी की सारी नदियां जो हैं भारत की नदियां। यांगसी चीन की नदी है और मेकोंग भी एशिया में प्रवाहित होती है। अब आइए देखते हैं अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली महत्वपूर्ण नदियां। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। कांगो, नाइजर, जाम्बेजी, लिम्पोपो, ये सारी नदियां अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होती हैं। उत्तर अमेरिका में प्रवाहित होने वाली नदियों के बारे में जानते हैं। मिसिसिपी, हडसन, डेलावेयर, मैकेंजी, ये उत्तर अमेरिका में प्रवाहित होती हैं। दक्षिण अमेरिका में ये विश्व की सबसे बड़ी नदी है। लंबी नदी का मीन्स होता है उसकी लेंथ, जो नील नदी है, और सबसे बड़ी नदी का मतलब होता है उसमें पानी का आयतन, पानी कितनी, पानी की कितनी क्वांटिटी आ सकती है, वो सबसे बड़ी नदी है। तो पानी के क्वांटिटी के बेस पे सबसे बड़ी नदी है अमेजन रिवर। तो दक्षिण अमेरिका में है ये अमेजन रिवर। और यूरोप में प्रवाहित होने वाली महत्वपूर्ण नदियाँ वोल्गा, टेम्स, यूराल, ये सारी की सारी नदियाँ जो हैं। ऑस्ट्रेलिया की दो बहुत इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, मरे, डार्लिंग। मरे और डार्लिंग रिवर दो हैं ऑस्ट्रेलिया की है। दोस्तों कमेंट कर कर आप बताइए वीडियो आपको कैसा लगा। और इस वीडियो में हमने रिवर्स एंड सिटीज़ देखे। आने वाली वीडियो में हम आपका रिवीजन स्टैटिक जीके का कंटिन्यूअस कराते रहेंगे। इस वीडियो श्रृंखला को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और Success Vista Classes को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.